बहिया राधा स्वामी बहिया आपकी सेवा को देखकर इतना दिल परसन नो रहा है इस पेशल वीडियो आपके लिए बना रहे हैं सेल्यूट आपको राम राम जी दोस्तों हमारे गाँ फत्यपूर बेरी में राधा स्वामी सत्संग चल रहा है और भाई जिसको हम कहते हैं सची सेवा उसका जीता जाकता एक्जमपल हम देख सकते हैं राधा स्वामी सत्संग वाले जो हमारे भाई है इनकी सची नेक नियत सेवा करना आप देखिए इतनी तेज आज बारिश पढ़ रही थी और कैसे ये सेवादार भाई बीच में खड़े होकर लोगों के और सेवा करे जा रहे हैं लगबग एक डेड़ घंटे से एक डेड़ घंटे से इतनी तेज बारिश हो रही है और आप देखिए इन्हें भाई इन्हें आखिर मिलता क्या है अपने घरबार को छोड़ कर आ रहे हैं अपने कामदंदों को छोड़ कर आ रहे हैं और यहां पर आकर समय दे रहे हैं शरद्धा है भाई इसको बोलते हैं सच्ची शरद्धा जो की परमात्मा के लिए है जब भी हमारे हाँ पर रादस्वामी का सत्संग चलता है दोस्तों जितने भी आप रोड देखेंगे सभी रोडों पर जितनी भी धूल मट्टी है गंदगी सब को उठाते हैं यह आकर और यहाँ पर लेडिज यह बच्चे सब सब सेवा करते हैं आपको धूल देखने को नहीं मिलेगी जितने भी रोड पर बड़े-बड़े खड़े हुए होते हैं उनको खुद आकर यह भरते हैं और जैसे तीन दिन का चलता है सत्संग साल में दो से तीन बार होता है तो आप विश्वास मानेंगे हमें रोड पर एक भी गड़ा देखने को नहीं मिलता भाई और इसमें एक सबसे बड़ी जो मुझे मेरे दिल को चूगई वो बात ये है किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं है चाहे कोई करोडपती हो लखपती हो या बिलकुल लेबर मजदूर गरीब से गरीब आदमियो वो सब एक जगा जाकर लंगर खाते हैं बैठते हैं और भाई अगर किसी को कोई दिक्कत परेशानी होती है तो आराम से प्यार से उसका सॉलिशन पर बात करते हैं अब आजाते हैं दूसरे पॉइंट पर जिसने मुझे सबसे ज़्यादा इंप्रेस किया है भाई वो है यहां के जो सेवा वाले भाई है हमारे यह सबसे प्रेम पूर्वक बात करते हैं आप देखिए कैसे रोड क्रॉस करवा रहे हैं लोगों को कैसे एक डिसिप्लेन में सिखारे कि आपको साइड से चलना चाहिए अगर आप रोड से चलेंगे तो आपको और आपके बच्चों को चोट लग सकती है भाई किसी के साथ भी कोई अनोनी भगवान ना करे हो जाए एक परसंट तो इनकी एम्बुलेंस एमर्जंसी केसिज के लिए तयार रहती है दोस्तो ऐसे बहुत से सत्संग चलते हैं मगर इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज इतना ज़्यादा ध्यान सभी सत्संग में नहीं चलता मैंने आज तक कभी ना तो आप कभी यह मत सोचना कि मैं खुद मतलब ग्यान ले रखा है मैंने मगर मैं दिल से मेरी जो मन में रिस्पेक्ट थी ना रादा सौमी वालों के लिए वो आज सौ गुना ज़्यादा बढ़ गई है भाई यार इतने दिल से कौन करता है अपने घर को छोड़ कर आते हैं और तीन दिन का सत्संग चलता है और आप मानेंगे कि तीन दिन से पहले ये शुरुवात कर देते हैं सफाई करने के और एक यहां की सबसे खूबसूरत सबसे प्यारी बात यह है किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं कोई लाइन वाइन नहीं यह नहीं कि भाई तुम करोड़ पती हो तुम वी आईप हो तो तुम जल्दी पहुचोगे और तुम गरीब हो तो तुम लाइन में खड़े रहोगे ऐसा नहीं है भाई सब एक ही साथ लाइन में लगते रहते हैं और भाई सब को प्यार से एक एक करके लंगर भी मिलता है किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होता भाई कोई यहाँ पर वियाईपी और नॉर्मल वाला कुछ ऐसा चक्कर नहीं है आपको सिर्फ सच्ची शरद्धा और सच्ची और अच्छी बाते सीखने को मिलेंगी जिनकी वज़े से आज हम है तो भाई ऐसी अच्छी अच्छी बाते जिन से सच्च में हमारा जीवन बदल सकता है वो यहाँ पर आपको सुनने को और देखने को मिलेंगी दोस्तों मैं आपसे सिर्फ एकी बात कहना चाहूंगा कि आप एक बार तो मेरे कहने से यहाँ पर आकर देखिए और हर बार और बार आप आएंगे अपनी मर्जी से क्योंकि यहाँ पर आपको आने के बाद इतनी ज़्यादा पॉजिटिव वाइबस आएंगी भाई आपको इतना अच्छा महसूस होगा कि मैं आपको शवदों में बया नहीं कर सकता आप आईए महसूस करिए और अपने परिवार के साथ मैं तो कहता हूँ थोड़ा सा अपना कीमती समय निकाल कर एक बार तो जरूर आईए और दिल से बोलिए राधा स्वामी